नमस्कार साथियों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, उसके ऊपर अपन डिस्कस करने वाले हैं। आज एक अपनी न्यूज़ है राजस्थान पत्रिका, उसकी हेडलाइन बनी हुई थी उड़ता मारवाड़। ठीक आज से लगभग सात आठ साल पहले एक मूवी आई थी उड़ता पंजाब 2016 के अंदर 17 जून 2016 को वो रिलीज हुई थी और उसने पंजाब की जो पूरी की पूरी हकीकत है, नशे की हकीकत है, उसको उसने उजागर किया था। आलिया भट्ट थी उसके अंदर, उसमें शायद करीना कपूर भी थी, इसके अंदर दिलजीत दोसांझ थे और उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से किरदार निभाया था और पंजाब का जो ये काला सच है उसको उन्होंने उजागर किया था, बताया था। पंजाब के अंदर पिछले 20-25 साल से नशा इस तरीके से जो युवा वर्ग है उसको जकड़ चुका है कि वो अपनी जवानी पूरी की पूरी बर्बाद कर रहे हैं। माता पिता बहुत खौफ में हैं कि कहीं हमारा बच्चा है वो इस नशे की लत में ना लग जाए और ये खौफ अब मारवाड़ में बढ़ रहा है। मारवाड़ की बात करें तो राजस्थान का जो पश्चिमी हिस्सा है जिसके अंदर जोधपुर, जैसलमेर, जालोर, बाड़मेर, बालोतरा, बीकानेर और गंगानगर, हनुमानगढ़ वाला हिस्सा हालांकि मारवाड़ में नहीं आता है, लेकिन ये भी इस नशे की जो लत है उससे जकड़ा जा रहा है। लेकिन मारवाड़ इसका केंद्र बनता जा रहा है। अभी न्यूज आई है कि अकेले जोधपुर के अंदर 500 से अधिक ड्रग्स के ठिकाने बने हुए हैं जहां से ड्रग्स सप्लाई हो रहा है। जो ड्रग्स पेडलर कहते हैं अपन, जो कि ड्रग्स को बेचते हैं, वो 500 से अधिक ठिकाने अकेले जोधपुर में हैं। और सबसे बड़ी चिंता की बात है कि ये जो ड्रग्स वाला ये पूरा का पूरा जो ये सिस्टम है उसके अंदर युवा वर्ग है वो लिप्त है और युवा वर्ग के अंदर ही वो वर्ग लिप्त है जो कि अभी या तो ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में है या बाद में ग्रेजुएशन कर रहा है, वो वर्ग इसमें सबसे अधिक लिप्त है। ये अपने देश का, समाज का, किसी भी परिवार का सबसे एनर्जेटिक और सबसे क्रियाशील वर्ग के अंदर शामिल होता है, जो कि आने वाले समय में एक देश का भविष्य बनने वाला होता है और वो ड्रग्स की लत के अंदर घुस रहा है। तो आप सोच सकते हो कि ये एक समाज के लिए भी, एक परिवार के लिए भी और एक देश के लिए भी चिंता का बहुत बड़ा विषय है। इसके बारे में अपन चर्चा करते हैं, क्या स्थिति है मारवाड़ के अंदर, ये ड्रग्स क्यों फैल रहा है, कहां से आ रहा है, इतना तेज गति से ये स्थितियां क्यों उत्पन्न हो रही हैं। ये आप न्यूज देख सकते हो, नशे का दलदल, स्कूल कॉलेज बने सॉफ्ट टारगेट, उड़ता मारवाड़ हर दिन बिक रही है पांच किलो एमडी ड्रग्स व स्मैक। ये बहुत बड़ा चिंता का विषय है। और इसके पीछे रीजन ये है कि देखो, ये जो एज ग्रुप होता है ना, सोलह से लेके, जो सोलह से लेके और ये आप 21 साल, 21 वर्ष, ये एज ग्रुप सबसे अधिक टारगेट होता है, सॉफ्ट टारगेट होता है ये नशे के लिए। क्यों होता है? यहाँ पे अचानक क्या होता है कि आदमी जो बच्चा होता है वो किशोरावस्था में होता है और उस समय वो तेज गति से उसको हार्मोनल बहुत सारे चेंजेज आते हैं और उस चेंजेज की वजह से वो किसी की बातों में भी मतलब बहुत जल्दी आ जाता है, तो उसको आसानी से उसको टारगेट किया जा सकता है। और स्पेशली आप देखोगे ये जयपुर के अंदर भी ऐसे सेंटर बनते जा रहे हैं, जो स्कूल है ना, कॉलेज के बाहर कम है लेकिन स्कूल के बाहर चाय की दुकानें हैं, उनके पास ये स्मैक है या इस तरह की और जैसे अलग तरह की जो उनको बोलते हैं चिट्टा बोलते हैं कि, या मतलब सिगरेट के साथ में कुछ मिला के पीते हैं, गांजा है, ये सब के सब चाय की दुकानों पे मिलते हैं। इस तरह की स्थितियां हैं। अकेले मारवाड़ के अंदर 500 से अधिक महिलाएं भी पेडलर बेचने बना रखे हैं, 500 ठिकाने हैं वहां पे महिलाएं हैं। अब इसके अंदर एक जैसे पीछे ही आया था कि वहां से महिलाएं क्या करती हैं कि जो बस आती हैं रूट वाली, उसके अंदर महिलाएं कट्टे में डाल के वो लेके जाती हैं, तो पुलिस वाले आसानी से पकड़ भी नहीं पाते उनको। ऐसी स्थितियां देखने को मिल रही हैं। इससे न केवल उस बच्चे का भविष्य खराब हो रहा है, देश का भविष्य खराब हो रहा है, परिवार का खराब हो रहा है, इससे इकोनॉमी को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है और सबसे बड़ा नेशनल सिक्योरिटी है उसको भी चैलेंज मिल रहा है। नेशनल सिक्योरिटी को चैलेंज इस रूप में मिल रहा है कि ये ड्रग्स है वो सप्लाई होता है जनरली पाकिस्तान अफगानिस्तान से, और पाकिस्तान और अफगानिस्तान से टेररिस्ट ग्रुप है वो यहाँ पे सप्लाई करते हैं। तो ये पैसा जो यहाँ से आता है वो पैसा पूरा का पूरा सीमा पार जाता है और वो पैसा बाद में जो जो टेररिस्ट ग्रुप के पास में पैसा आता है वो टेररिस्ट ग्रुप उसी पैसे का यूज करके और अपने इंडिया के खिलाफ वो हमला करते हैं, अपने जवानों को मारते हैं और यहाँ पे एक अमन शांति है उसके बीच में उसको में बाधा उत्पन्न करते हैं। तो ये स्थितियां देखने को मिलती हैं। मैं आपको एक बार उसको रूट के माध्यम से दिखाता हूं। देखो ये राजस्थान का मैप है और ये इधर पंजाब है। पंजाब इसके के अंदर क्यों बना? पंजाब की पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है और इस सीमा के अंदर क्या होता है कि आसानी से इधर उधर उसको ड्रग्स है उसको भेजा जा सकता है, पैसों का लेन देन भी आसानी से हो सकता है। तो यहाँ से क्या है, पंजाब से ये एक रूट आता है और ये रूट राजस्थान के इधर क्या है कि जो बाड़मेर वाला रीजन है, बाड़मेर से आगे ये इधर जाता है, आगे कराची, कराची से ये वाला दलदली क्षेत्र है पूरा का पूरा। इस दलदली क्षेत्र के माध्यम से आपने सुना होगा कि गुजरात के जो बंदरगाह हैं वहां पे ड्रग्स के बहुत बड़े बड़े पैकेट हैं, वो अब तक के बड़े बड़े पैकेट हैं वो पकड़े गए हैं। वो पैकेट आते हैं कराची से या बाद में अपना अफगानिस्तान है वहां से आते हैं। यही आपको मैं एक मैप के माध्यम से दिखाना चाहूंगा कि ये इंडिया का मैप है और इंडिया के मैप के इस तरह पे यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक ईरान है, पाकिस्तान है और अफगानिस्तान है, जिसको अपन बोलते हैं गोल्डन क्रीसेंट के नाम से जाना जाता है। इसको क्या बोला जाता है? गोल्डन गोल्डन क्रीसेंट। क्रीसेंट मतलब अर्धचंद्राकार। अर्धचंद्राकार एक आकृति है जिसके अंदर अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान शामिल किया जाता है। यहाँ पे अफीम की खेती की जाती है। अफीम की खेती के लिए सबसे उपयुक्त स्थान है। इसका जो पठारी भूभाग है वहां पे अफीम की खेती की जाती है। ये शीतकाल में की जाती है और शीतकाल में यहाँ पे माउट की बरसात भी होती है, शीतकालीन वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभ से।
और ये यहाँ पे जो उत्पादन होता है, ये उत्पादन होने के बाद यहाँ से ये आसपास के क्षेत्र है उस पूरे के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है टेररिस्टों के द्वारा। और ये बहुत ज़्यादा वल्नरेबल एरिया हो जाता है इंडिया का जो अपना सीमावर्ती क्षेत्र है वो, जिसके अंदर जम्मू कश्मीर, पंजाब, अपना राजस्थान और गुजरात वाला रीजन। दूसरा एक रीजन और है जो कि ड्रग्स के लिए सबसे सेंसिटिव रीजन है, वो है नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट इस रूप में सेंसिटिव रीजन है कि यहाँ पे पाया जाता है गोल्डन ट्रायंगल। यहाँ पे गोल्डन ट्रायंगल है। ये गोल्डन ट्रायंगल में कौन शामिल होता है? म्यांमार, म्यांमार, म्यांमार होता है, लाओस होता है और कंबोडिया होता है। इन देशों के अंदर क्या है, अफीम की बड़े स्तर पर कृषि की जाती है और वो अफीम की कृषि है वो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में आ जाती है। क्योंकि वहां पे बॉर्डर है वो पोरस बॉर्डर है, तो वहां पे ये अफीम वगैरह है उसको ट्रांसफर कर देते हैं। वहां से जो ट्रक आते हैं, मारवाड़ के जो ट्रक यहाँ से सामान है वो वहां भेजने के लिए जाते हैं, उन ट्रकों के साथ में वो ड्रग्स है वो आ जाता है यहाँ पे मारवाड़ वाले क्षेत्र में। और ये मारवाड़ वाला क्षेत्र है वो अब धीरे धीरे केंद्र बनता जा रहा है। अकेले जोधपुर में 500 से अधिक ड्रग्स पेडलर के सेंटर होना ये बहुत गंभीर चिंता का विषय है। ये स्थितियां देखने को मिल रही है राजस्थान के अंदर। तो राजस्थान है वो कहीं जिस प्रकार से उड़ता पंजाब बना है वैसे उड़ता मारवाड़ ना बन जाए। मारवाड़ है पूरे देश भर में, पूरे विश्व में व्यापारियों के लिए बहुत बड़ा विख्यात माना जाता है कि यहाँ के मारवाड़ी व्यापारी हैं वो बहुत फेमस हैं, देश के कोने कोने में बसे हैं और उन्होंने व्यापार की जड़ें जमाई हैं। लोगों को व्यापार करना सिखाया है कि किस प्रकार से अभाव में भी आप व्यापार कर सकते हो और आप व्यापारिक क्षेत्र के अंदर शीर्ष पे पहुंच सकते हो। लेकिन ये जो स्थिति अब सुनी है, आज अखबार में भी आई है, धीरे धीरे न्यूज़ तो पहले भी आ रही थी, लेकिन एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है। एज ए आप अवेयर सिटीजनशिप के रूप में आपको पता होना चाहिए, आप सिटीजन हो, यदि जागरूक नागरिक हो तो अपने आसपास के केंद्र में किसी ऐसे छोटे बच्चे को या ऐसा देखते हो, उसके अंदर बदलाव देख रहे हो, जैसे उसको अचानक मतलब इस तरीके से वो आलस में पड़ा रहता है, अचानक उसमें एनर्जी आती है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा आप टेस्ट करने की कोशिश कर सकते हो। तो अपन ने इस न्यूज़ के अंदर देखा है, इसको ध्यान में रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, और इस तरह की सामाजिक जागरूकता वाली न्यूज़ है वो भी अपन लेके आएंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.